Hello friends, welcome to study news. हाल में एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है। इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर अपने असेंबली फेज तक पहुंच गया है। इसमें भारत और अन्य देशों का बहुत सारा फंड लगा है। इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर ऊर्जा की कमी की समस्या से निपटने के लिए भारत सहित विश्व के कई राष्ट्रों द्वारा इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के सहयोग से मिलकर ये nuclear fusion पर आधारित एक विशाल रिएक्टर बनाया जा रहा है, जो कम ईंधन की सहायता से ही बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न करेगा। तो जानेंगे इसके बारे में। So let's start. International thermonuclear experimental reactor, इसके द्वारा सस्ती और पॉल्यूशन फ्री ऊर्जा उत्पन्न की जाएगी। ये hydrogen bomb के सिद्धांत पर कार्य करेगा। इसमें fusion से उसी प्रकार ऊर्जा मिलेगी जैसे पृथ्वी को सूर्य और अन्य तारों से मिलती है। इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर, जिसे शॉर्ट में ITER कहते हैं, इसके सदस्य राष्ट्र यूरोपीय यूनियन, जापान, चीन, रूस, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका, America और हमारा भारत भी है। ITER की योजना 1985 में यूरोप, America, Soviet संघ और जापान के सहयोग से शुरू की गई थी। इसके बाद 1999 में America इस अभियान से हट गया था, लेकिन 2003 में America ने इसे फिर से ज्वाइन किया। इस परियोजना में भारत ऑफिशियली 2005 में शामिल हुआ था। scientists के हिसाब से ITR के निर्माण में लगभग 10 साल लग जाएंगे। 2005 में ये घोषणा की गई थी कि इसका निर्माण france में किया जाएगा और 2006 से सात देश इस परियोजना में फंड दे रहे हैं, जिसमें हमारा भारत भी है। इसमें कनाडा देश पहले शामिल था, लेकिन 2003 में कनाडा ने इस परियोजना से अपने आप को अलग कर लिया। वर्तमान समय की बात की जाए तो इस परियोजना में 35 देश शामिल हैं। परियोजना की शुरुआत के अब 14 साल हो चुके हैं। इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंटल रिएक्टर ने अपने असेंबली फेज में प्रवेश कर लिया है। ITER एक एक्सपेरिमेंटल टोकामेक परमाणु संलयन रिएक्टर है, जिसे दक्षिणी france में बनाया जा रहा है। इस रिएक्टर के प्रोसेस के बारे में मैं आपको बताता हूँ। इस प्रक्रिया में हाइड्रोजन के परमाणुओं को 10 करोड़ डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक गर्म किया जाता है। इस तापमान पर हाइड्रोजन के परमाणु आपस में जुड़कर हीलियम के परमाणु को जनरेट करते हैं, जिससे बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है।
अब ये सारा प्रोसेस होता कैसे है? इसे ही nuclear fusion या नाभिकीय संलयन कहते हैं। इसमें संयंत्र में प्रयोग की जाने वाली प्रक्रिया में हाइड्रोजन के दो परमाणु यूज होते हैं, जिनका संलयन किया जाता है, फिर हाइड्रोजन हीलियम में बदल जाता है और न्यूट्रॉन में, फिर बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। इस प्रक्रिया के लिए लगभग 30 मीटर की ऊंचाई पर एक प्लांट बनाया जाता है, जिसमें बहुत शक्तिशाली चुंबकों की सहायता से हाइड्रोजन गैस के एक मिश्रण को 15 करोड़ डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है। ये मिश्रण हाइड्रोजन के ड्यूटेरियम और ट्रिटियम कहलाने वाले दो आइसोटॉप्स से प्राप्त किया जाता है, जिन्हें भारी जल और बहुत भारी पानी भी कहा जाता है। इसकी एनर्जी का आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एक किलोग्राम द्रव्यमान के फ्यूजन से एक करोड़ किलोग्राम पेट्रोलियम के ईंधन के बराबर ऊर्जा उत्पन्न होती है। इसमें बहुत ज़्यादा तापमान पर ही हाइड्रोजन के नाभिक यह गति प्राप्त कर पाते हैं, जिससे ये आपस में टकराते हैं और हीलियम के नाभिक में बदल जाते हैं। इसी के कारण बहुत बड़ी मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। इन्हीं के जुड़ने से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है, ये बिजली पैदा करने वाले टरबाइन को घुमाती है, फिर इसके बाद बिजली उत्पन्न हो जाती है। टोकामैक फ्यूज़न एनर्जी को नियंत्रित करने के लिए एक एक्सपेरिमेंटल मशीन तैयार की गई है। इस मशीन के अंदर nuclear fusion से जो एनर्जी उत्पन्न होती है, उसे उसकी ऊष्मा को एक बड़े वेसल में अवशोषित कर लिया जाता है। टोकामक को पहली बार 1960 के दशक के अंत में सोवियत संघ के एक एक्सपेरिमेंट के दौरान विकसित किया गया था। इसके बाद इसे मैग्नेटिक फ्यूज़न इक्विपमेंट की सबसे अच्छी तकनीक के रूप में पूरे विश्व द्वारा मान्यता प्रदान की गई थी। ITR अब तक का विश्व का सबसे बड़ा टोकामैक होगा, जो वर्तमान में कार्यरत सबसे बड़ी मशीन के आकार का दुगना होगा। इसमें यूज़ होने वाले प्लाज्मा चैम्बर का आयतन ही 10 गुना अधिक है। इसमें मेन पॉइंट्स की बात करें तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय नाभिकीय संलयन research and engineering mega project है, जो अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा magnetic decontamination plasma physics experiment है। ITER का एम सस्ती एनर्जी और पॉल्यूशन फ्री एनर्जी उत्पन्न करना है। ITER लगभग 500 मेगावाट की थर्मल एनर्जी उत्पन्न करेगा, जो लगभग 200 मेगावाट की बिजली उत्पन्न करेगा। इस प्रोजेक्ट के डायरेक्टर नॉर्बर्ट होल्टकैम्प हैं, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट को आर्टिफिशियल सन नाम दिया है।
Scientists का कहना है कि न्यूक्लियर एनर्जी से प्राप्त जो ऊर्जा होगी वह साफ़ सुथरी होगी और रिन्यूएबल और सेफ़ होगी। इससे हमारे वर्ल्ड के ग्लोबल वार्मिंग में काफ़ी कमी आएगी और हमारे जलवायु को भी कोई हानि नहीं पहुंचेगी। अगर ये reactor सफलतापूर्वक डेवलप हो गया तो हमें फॉसिल फ्यूल्स पे निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कम होगा और हमें सेफ़ एनर्जी और पॉल्यूशन फ्री एनर्जी भी मिलेगी। ITER fusion research centre के अलावा भी स्विट्ज़रलैंड और france की सीमा पर लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर और हाइपर लेसर fusion facility Europe के द्वारा एक मेगा प्रोजेक्ट है जो साइंस के डेवलपमेंट को और आगे तक ले जाएगी। तो ये थी पूरी जानकारी इस reactor के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.